Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal और Delhi सरकार में मंत्री Atishi के खिलाफ दायर मानहानि के मामले में अगली सुनवाई 16 मई को राउज एवेन्यू Court में होगी। दरअसल Court में कल यानी कि 4 मई को शिकायतकर्ता का स्टेटमेंट दर्ज किया गया। अब Court को तय करना है कि शिकायतकर्ता की शिकायत पर Kejriwal और Atishi को Summon जारी किया जाए या नहीं। आपको बता दें कि Delhi बीजेपी के मीडिया प्रमुख प्रवीण शंकर कपूर ने Court में Kejriwal और Atishi के खिलाफ आपराधिक मानहानि मामले की शिकायत दर्ज की है। शिकायत में प्रवीण शंकर ने आरोप लगाया था कि आम आदमी पार्टी के दोनों नेताओं ने बीजेपी पर झूठे आरोप लगाए कि वो आपके नेताओं को खरीदने की कोशिश कर रही है। बकौल शिकायतकर्ता, ये बीजेपी और उसके कार्यकर्ताओं की प्रतिष्ठा को कम करने के इरादे से किया गया था। प्रवीण शंकर ने आम आदमी पार्टी द्वारा लगाए गए इन आरोपों को झूठे, मनगढ़ंत और हेरफेर किया गया बयान बताया था। ये शिकायत 27 जनवरी को Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal के ट्वीट और दो, दो अप्रैल को Atishi द्वारा की गई एक कॉन्फ्रेंस के आधार पर की गई थी। प्रवीण शंकर की तरफ से Court में पेश हुए एडवोकेट अमित तिवारी ने कहा था कि आम आदमी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि बीजेपी उनकी पार्टी के नेताओं को अपनी ओर लाने के लिए 20-30 करोड़ रुपए ऑफर कर रही है। बकौल तिवारी, जब भी ईडी एक्साइज पॉलिसी के मामले में आप नेताओं के पास जाती है तो ये लोग आधारहीन आरोप लगाते हैं और खुद को प्रताड़ित बताने लगते हैं। उन्होंने कहा कि जैसा कि Atishi का नाम आबकारी नीति वाले मामले में आया तो उन्होंने भी इस तरह के आरोप लगाने शुरू कर दिए। बता दें कि 27 जनवरी को अरविंद Kejriwal ने एक ट्वीट कर कहा था कि बीजेपी ने उनके साथ विधायकों से संपर्क किया है और वो उनकी सरकार को गिराने का प्रयास कर रहे हैं। आपको बता दें कि फिलहाल अरविंद Kejriwal एक्साइज पॉलिसी से जुड़े धनशोधन के मामले में अब न्यायिक हिरासत में हैं। Atishi ने भी 2 अप्रैल को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्हें बीजेपी की तरफ से ऑफर मिला था। उन्होंने कहा कि अगर वो ऐसा नहीं करती है तो उन्हें भी ईडी द्वारा एक महीने के अंदर गिरफ्तार कर लिया जाएगा।